Class nine maths chapter thirteen surface areas and volumes exercise thirteen point eight. सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि इस एक्सरसाइज में किन फार्मूलेज का यूज़ होगा। तो इसमें हम स्फीयर के बारे में पढ़ेंगे और स्फीयर का वॉल्यूम निकालेंगे या फिर हेमिस्फीयर का हम वॉल्यूम निकालेंगे। तो एक बार फार्मूले देख लेते हैं हम। सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, ये फार्मूले मैं आपको पहले करवा चुका हूँ एक बार। सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर क्या है? फोर पाई आर स्क्वायर, और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होता है four by three pi r cube. ठीक है, ये फार्मूले नोट कर लीजिए। उसके बाद है हेमिस्फीयर। हेमिस्फीयर माने आधा स्फीयर। ठीक है, तो curved surface area of hemisphere होता है two pi r square. Total surface area of hemisphere होगा थ्री पाई आर स्क्वायर, और वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर होता है two by three pi r cube. तो ये फार्मूले लगेंगे, इनका यूज होगा, इनको आप अच्छे से याद कर लो। उसके बाद एक्सरसाइज आपको बिल्कुल ही इजी लगेगी। तो शुरू करते हैं एक्सरसाइज। तो क्वेश्चन नंबर वन है find the volume of sphere whose radius is seven centimetre, और सेकंड पार्ट है इसका 0.63 मीटर। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इसमें तो बस फॉर्मूला ही लगाना है। हमें रेडियस दे रखा है, रेडियस ऑफ स्फीयर आर हमने मान लिया सेवन सेंटीमीटर, और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है ये हमने फाइंड आउट करना है। आपको पता है formula four by three pi r cube. Pi की जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर हमारा सेवन है तो seven into seven into seven, क्योंकि यहाँ पे क्यूब है। ठीक है, सेवन से सेवन ये हो गया कैंसिल। अब फोर ट्वेंटी टू सेवन और सेवन की जब हम मल्टीप्लाई की तो हमारे पास आया four three one two by three, क्योंकि ये कट नहीं हो रहा था तो हमने इसको ऐसे लिख दिया। अब इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आएगा one thousand four hundred thirty seven whole one by three cubic centimetre. ये हमारे पास आ गया वॉल्यूम ऑफ स्फीयर। तो बिल्कुल इजी था ये तो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसका सेकंड पार्ट। अब सेकंड पार्ट में रेडियस हमें दे रखा है स्फीयर का 0.63 मीटर, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर वही फार्मूला रखो four by three pi r cube. तो वॉल्यूम होता है, अब इसमें रख दिया हमने पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर कितना है 0.63, ठीक है 0.63 0.63 ये रख दिया हमने। अब इसकी हम कटिंग कर सकते हैं, अगर कटिंग करना चाहो तो ये अगर कटिंग करेंगे इसकी तो ये आ जाएगा हमारे पास 0.21, थ्री से कटिंग की, और इससे करेंगे कटिंग तो हमारे पास आएगा 0.09, सेवन से कटिंग की। तो अब four twenty two zero point two one zero ज़ीरो नाइन और ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री इन सब की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा one point zero four seven eight one six cubic metre. इसको अगर दो डेसिमल तक लिखना है हमने, सिर्फ दो डेसिमल तक लिखना है, तो ये देखो इसके बाद क्या है, फाइव या फाइव से बड़ा है तो ये सेवन है, देखो फाइव या फाइव से बड़ा आ गया इस डिजिट के बाद, तो इसमें हम एक ऐड कर देंगे और इसको टू डेसिमल तक लिख देंगे तो हमारा आ गया one point zero five cubic metre approximate, लगभग इतना हमारी वैल्यू आ गई, इसका वॉल्यूम आ गया स्फीयर का। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, find the amount of water displaced by a solid spherical ball of diameter 28 centimetre 0.21 metre. एक स्फेरिकल बॉल है, वो कितने वाटर को डिस्प्लेस्ड करेगी उसका हमने निकालना है वॉल्यूम, ठीक है, कितना होगा। आप देखो कैसे है, इसको पहले आप समझ लीजिए। जैसे मान लो कि एक बर्तन है, कोई भी एक बर्तन है, बाल्टी मान ली लेते हैं, चलो हम इस बाल्टी में ऐसे पानी भरा हुआ है, ठीक है, पूरा इसमें पानी भरा हुआ है। अगर हम इसमें कोई एक स्फेरिकल बॉल डाल देते हैं, ठीक है, मान लो कोई ऐसे सॉलिड बॉल डाल देते हैं, लोहे की बनी हुई या किसी और चीज़ की बनी हुई, ठीक है, इसके अंदर अगर हम डालेंगे तो क्या होगा, क्योंकि ये बाल्टी फुल भरी हुई है तो जितना इसका वॉल्यूम होगा, जितना इस बॉल का वॉल्यूम होगा, क्या होगा, उतना ही पानी बाहर गिर जाएगा, क्योंकि ये बाल्टी देखो फुल भरी हुई है, ठीक है। अगर इसमें कोई चीज़ हम सॉलिड चीज़ डालेंगे तो क्या होगा, पानी बाहर गिरेगा, ठीक है, पानी बाहर गिरेगा। और पानी कितना बाहर गिरेगा, जितना इस स्फेरिकल बॉल का वॉल्यूम होगा, ठीक है, यानी कि जो पानी बाहर गिरा है और स्फेरिकल बॉल है उन दोनों का वॉल्यूम सेम होगा, ठीक है। तो यही हमने बताना है कि ये स्फेरिकल बॉल कितने वाटर को, कितने अमाउंट ऑफ वाटर को डिस्प्लेस्ड करेगी, ठीक है। तो diameter of spherical ball 28 centimetre, तो रेडियस कितना हो जाएगा 28 बाई टू यानी कि 14 सेंटीमीटर। अब amount of water displaced by the spherical ball, कितना अमाउंट करेगी वो वाटर, ठीक है, डिस्प्लेस कितना करेगी, जितना उस का वॉल्यूम है, जितना उस स्फेरिकल बॉल का वॉल्यूम है, जैसा मैंने अभी भी बताया आपको। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, four by three pi r cube, four by three pi की value twenty two by seven है और आर हमारा फोर्टीन है, तो fourteen into fourteen into fourteen. अब इसकी हम कटिंग करेंगे ऐसे टू से, सेवन टू जा, अब ये आगे कटिंग नहीं हो रही तो इन सब की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आएगा, और बाय में क्या है, डिवाइडेड बाय थ्री। अब इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास ये वाला आंसर आ जाएगा one one four nine eight whole two by three cubic centimetre, ठीक है, इतना पानी डिस्प्लेस्ड होगा।
सेकंड है, इसका सेकंड पार्ट है डायमीटर 0.21 मीटर, तो रेडियस कितना हो जाएगा 0.21 बाय टू यानी कि 0.105 मीटर। बिल्कुल सेम वैसे ही करेंगे जैसा हमने फर्स्ट पार्ट में किया। Amount of water displace by the spherical ball, तो स्फीयर का वॉल्यूम कितना होता है four by three pi r cube, तो ये पाई की value twenty two by seven और आर कितना है ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो फाइव, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दिया ऐसे हमने। अब इसकी भी हम कटिंग वगैरह करेंगे तो हमारे पास देखो कटिंग कर सकते हैं इसकी सेवन से हो जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट ये आ जाएगा, ठीक है। इसकी सेवन से जब हमने कटिंग करी तो हमारे पास ये आ गया, और इसकी फिर आप अगर थ्री से करना चाहो थ्री से ये इसकी कटिंग हो जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब इन सब की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा zero point zero zero four eight five one cubic metre, ठीक है। ये हमारा क्या है, आंसर है। तो अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर थ्री है the diameter of a metallic ball, एक मेटालिक बॉल है उसका डायमीटर 4.2 सेंटीमीटर, यानी कि एक स्फीयर दे रखा है हमें, उसका डायमीटर 4.2 सेंटीमीटर है। What is the mass of the ball, ball का हमने मास निकालना है। If the density of the metal is 8.9 gram पर क्यूबिक सेंटीमीटर, और उसकी जो डेंसिटी दे रखी है 8.9 ग्राम, ठीक है, पर क्यूबिक सेंटीमीटर। आप देखो इसका वॉल्यूम निकालेंगे, वॉल्यूम निकालने के बाद स्फीयर का 8.9 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो आ जाएगा उसका मास, ठीक है। इजी क्वेश्चन है। Diameter of a metallic ball 4.2 centimetre, तो रेडियस कितना हो जाएगा 4.2 बाई टू यानी कि 2.1 सेंटीमीटर। वॉल्यूम ऑफ बॉल, क्योंकि बॉल एक स्फीयर है तो स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है four by three pi r cube, pi की value twenty two by seven, r कितना two point one, two point one into two point one into two point one. अब इसकी कटिंग कर देंगे, कटिंग करेंगे तो ये हमारे पास आएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन से करेंगे और इसकी करेंगे तो आएगा थ्री से करेंगे तो ये आएगा। इन सब की मल्टीप्लाई कर देंगे हम, सबकी मल्टीप्लाई की तो हमारे पास आया thirty eight point eight zero eight cubic centimetre. ये हमारे पास आ गया वॉल्यूम आ गया किसका, बॉल का। अब हमने क्या निकालनी है, डेंसिटी निकालनी है और सॉरी मास निकालना है, तो हमें डेंसिटी गिवन है, density of metal 8.9 gram पर क्यूबिक सेंटीमीटर, यानी कहने का मतलब है वन क्यूबिक सेंटीमीटर की जो डेंसिटी है वो कितनी है, 8.9 ग्राम है। और इतने क्यूबिक की कितनी हो जाएगी, इतने क्यूबिक सेंटीमीटर की डेंसिटी कितनी हो जाएगी, इसको कर देंगे इससे मल्टीप्लाई, ठीक है। तो मास ऑफ द बॉल क्या आएगा, 38.808 इंटू 8.9 ग्राम। इसकी मल्टीप्लाई की हमारे पास आया 345.3912 ग्राम। अब इसको अगर अप्रोक्सीमेट में लिखोगे, 2 डेसिमल तक लिखोगे, इसके बाद 1 है, 5 से छोटा है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे, 345.39 ग्राम अप्रोक्सीमेट। ये हमारा क्या आ गया, मास ऑफ द बॉल। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।